Hello everyone, welcome back to let's learn with me. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 1st के बच्चों के लिए English Grammar की worksheet. बच्चों के ग्रामर को इम्प्रूव करने के लिए ये worksheet आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। सो पेरेंट्स, आपको ये वीडियो पूरा देखना है। वीडियो हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। साथ में चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। So our first question is complete the words by adding S, I N G, E D. यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जो कि वर्ब्स हैं, तो इसमें हमें ऐड करना है S, I N G, E D. इससे वर्ब फॉर्म चेंज होगा, जैसे कि क्लाइंब यानी कि चढ़ना। इसके एंड में हम ऐड करेंगे एस, तो ये हो जाएगा क्लाइंब्स। I N G add करेंगे तो हो जाएगा क्लाइंबिंग, और ई डी ऐड करेंगे तो हो जाएगा क्लाइम्ड। क्लाइम्ब्स, क्लाइंबिंग, क्लाइम्ड। इसी तरीके से किक, तो यहाँ पर हो जाएगा किक्स, किकिंग, किक्ड। फिर है मेल्ट, इसमें एस ऐड करेंगे तो हो जाएगा मेल्ट्स, I N G add करेंगे तो हो जाएगा मेल्टिंग, ई डी ऐड करेंगे तो हो जाएगा melted. Melts, melting, melted. Play, इसमें एस ऐड करेंगे तो हो जाएगा प्लेज, I N G add करेंगे तो हो जाएगा प्लेइंग, ई डी ऐड करेंगे तो हो जाएगा played. Plays, playing, played. Next question is write the rhyming words. यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इनके हमें राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं। तो यहाँ पर टू टू राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं, जैसे कि फर्स्ट है डक, तो डक का राइमिंग वर्ड हो जाएगा L U C K luck, T U C K tuck, duck luck tuck. फिर है नेल, नेल का राइमिंग वर्ड हो जाएगा R A I L rail, T A I L tail, nail rail tail. फिर है नेस्ट, नेस्ट का राइमिंग वर्ड हो जाएगा R E S T rest, T E S T test. Next question is find and fix the spelling mistake. यहाँ पर हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इन सेंटेंसेस को केयरफुली रीड करना है। इसमें हमें फाइंड करना है ऐसा वर्ड जिसकी स्पेलिंग मिस्टेक हो और उसे हमें करेक्ट करके लिखना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है the moon in the sky is yellow, तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो येलो की स्पेलिंग क्या है, रॉन्ग है। पर हम इसे करेक्ट करके लिखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, Y E L L O W yellow. फिर है there are five ducks on the water. यहाँ पर मिस्टेक कहाँ पर है, डक की स्पेलिंग में, पर इसकी स्पेलिंग सही करके लिखेंगे D U C K S, ducks. Boys had a game of soccer. इस सेंटेंस में जो स्पेलिंग मिस्टेक है सॉकर की, यहाँ पर करेक्ट करके लिखेंगे तो हो जाएगा S O C C E R, soccer. The sun shines in the morning. इस सेंटेंस में इनकरेक्ट स्पेलिंग है साइन की, यहाँ पर करेक्ट करके लिखेंगे S H I N E, shine. Next question is choose a correct word. यहाँ पर हमें कुछ इनकम्प्लीट सेंटेंसेस दिए गए हैं, इन्हें हमें कंप्लीट करना है। यहाँ पर ऑप्शन में जो वर्ड्स दिए गए हैं सही वर्ड चूज करके, जैसे कि फर्स्ट है Jay is than me, bigger biggest. यहाँ पर करेक्ट वर्ड होगा bigger. Jay is bigger than me. Today was winter day, colder coldest. तो यहाँ पर करेक्ट वर्ड हो जाएगा coldest. Today was coldest winter day. Raj can run than me, faster fastest. Correct word होगा faster. Raj can run faster than me. This is the church in our city, older oldest. Correct word हो जाएगा oldest. This is the oldest church in our city. Next question is add the correct ending S I N G E D. यहाँ पर हमें कुछ इनकम्प्लीट सेंटेंसेस दी गई हैं, इनमें हमें जो वर्ड्स इनकम्प्लीट हैं उसमें according to sentence S I N G या फिर ई डी ऐड करके कंप्लीट करना है। First one is we are going camp by the river. तो यहाँ पर करेक्ट वर्ड हो जाएगा I N G. I N G add करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा camping. We are going camping by the river. The sun set in the west. तो यहाँ पर ऐड करेंगे S. The sun sets in the west. Akhil kick the ball. यहाँ पर हम ऐड करेंगे ई डी, तो ये सेंटेंस हो जाएगा Akhil kicked the ball. He is paint the wall. यहाँ पर हम ऐड करेंगे आई एन जी, सेंटेंस हो जाएगा he is painting the wall. Next question is use the letter to make new words. यहाँ पर हमें कुछ लेटर्स दिए गए हैं, इनसे हमें न्यू वर्ड्स बनाने हैं। तो सबसे पहले हमें बनाना है टू लेटर वर्ड। देखेंगे यहाँ पर कौन सा टू लेटर वर्ड बन रहा है। तो यहाँ पर बन रहा है एच ई ही। यहाँ पर हमें लिख देना है एच ई ही। अब नेक्स्ट हमें देखना है थ्री लेटर वर्ड। तो यहाँ पर बन रहा है टी ई ए टी, यहाँ पर लिखेंगे टी ई ए टी। फिर हमें ढूंढना है नेक्स्ट यहाँ पर फोर लेटर वर्ड, तो यहाँ पर हो जाएगा ई ए सी एच ईच, यहाँ पर लिख देंगे E A C H each. Next यहाँ पर हमें ढूंढना है फाइव लेटर वर्ड, तो यहाँ पर हो जाएगा T E A C H teach, यहाँ पर लिखेंगे T E A C H teach, इस तरह से। तो ये थी आज की class 1st की English Grammar worksheet. होपफुल कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें channel Let's learn with me को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.